दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। दोस्तों, केरल में कोच्चि के कलमसेरी जगह पे एक कन्वेंशन सेंटर जो प्रार्थना सभा हो रही थी, उस दरमियान पाँच मिनट में तीन तीन बम विस्फोट हुए हैं। और अभी तक की जो सूचना है, एजेंसियों द्वारा जो खबर आई है, उसमें इस खबर में कहा गया है कि एक व्यक्ति की मौत हुई है और तीस से कुछ अधिक लोग घायल हैं। घायलों की चिकित्सा के लिए, उनके रखरखाव के लिए केरल की जो मंत्री हैं वीना जॉर्ज ने सभी आसपास के अस्पतालों को अलर्ट किया है और सभी जगह उन लोगों को सर्वोच्च प्राथमिकता देकर उनका इलाज चल रहा है। इस बीच में केरल के उद्योग मंत्री पी राजीव ने कहा है कि जहां ये घटना हुई है उस सारे इलाके को घेर करके और पुलिस ने और जांच एजेंसीज ने अपनी पड़ताल शुरू कर दी है। अभी कुछ कहना संभव नहीं है। केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन ने सोमवार को दस बजे ऑल पार्टी बैठक बुलाई है, जिसमें वो घटना के बारे में सभी दलों को ब्रीफ करेंगे और जाहिर है सबसे सहयोग की, समर्थन की अपील भी करेंगे कि केरल जैसे सबसे व्यवस्थित, सबसे शांत और सबसे वाइब्रेंट जो स्टेट कहा जाता है भारत का, तरक्की के मामले में और अन्य तमाम क्षेत्रों में, उसको प्रभावित करने की किसी भी तरह की कोशिश अशांति से, उपद्रव से, उग्रवाद से, उससे फाइट आउट किया जा सके। तो एक कलेक्टिव जो एफर्ट्स हैं, एक सामूहिक जो प्रयास हैं, उनको अमली जामा पहनाने के लिए पिनरई विजयन की कल की बैठक पर पूरे देश की नज़र है और हम सब की भी नज़र रहेगी कि कल की बैठक में क्या आ, सामने चीज़ आती है। इस बीच में आपको हम बताना चाहेंगे कि अभी अभी एक खबर आई है कि एक व्यक्ति को हिरासत में लिया गया है जिसने अपने आप को बताया कि वह इस घटना के लिए जिम्मेदार लोगों में एक है या कि वह स्वयं जिम्मेदार है। अब पता नहीं ये कितना सच है, ये होशो हवास में वो ये बात कह रहा है या क्या उसके पीछे कोई और है डाइवर्ट करने के लिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि स्थितियों को, इस बारे में कुछ भी हम नहीं कह सकते अभी। दरअसल घटना की असल वजह के बारे में कोई भी अटकल लगाना उचित नहीं है, लेकिन मैं एजेंसियों की खबर कोट कर रहा हूं कि जिस व्यक्ति को पकड़ा गया है या जिसने कि सरेंडर किया है उसका नाम डोमिनिक मार्टिन बताया जाता है। ये सारी की सारी जो खबरें हैं वो एजेंसीज़ की हैं जो डिफरेंट वेबसाइटों पर भी चल रही हैं। लेकिन एन एस जी से लेकर के और जितनी एजेंसीज़ हैं ये केंद्र की भी, वो सब घटना स्थल पर एन आई ए भी पहुंच गई है जो आमतौर पे आतंकवाद से जुड़े मसलों की पड़ताल करती है, और केरल की पुलिस और केरल की जो एजेंसीज हैं पहले से सक्रिय हैं। तो मुझे लगता है कि ये सामूहिक प्रयास से चीज़ों को ज़रूर समझा जा सकेगा और तब मीडिया में सही इसके बारे में, इसके कारणों के बारे में कोई पड़ताल का नतीजा सामने आ सकेगा। दूसरी खबर जो दोस्तों है अपने देश की ही एक प्रमुख खबर, और वो ये खबर है कि हमारे यहाँ आमतौर पे जब चुनाव शुरू होता है तो चुनाव में उत्पीड़ित समाज जो है भारत का, चाहे वो जिस प्रदेश में भी आप जाइए, ज़्यादातर हिंदी प्रदेशों में या मध्य भारत के हलकों में जो पिछड़ी जातियां हैं उनकी आबादी बहुत ज़्यादा है और विचारधारा से अधिक इन प्रदेशों में इन आबादियों का महत्व चुनाव में बहुत ज़्यादा होता है, जात बिरादरी का। तो भारतीय जनता पार्टी जो देश की सत्ताधारी पार्टी है और जो मानती है कि जात पात बिल्कुल गलत बात है, जाति तो होना ही नहीं चाहिए, सब हिंदू हैं, इस देश का मतलब हिंदू, हिंदुत्वा, इस देश का धर्म है हिंदुत्वा और जो आबादी है हिंदू, इसके अलावा कोई कुछ भी नहीं। वो मुस्लिम क्रिश्चियन सबको मानकर चलते हैं कि सभी हिंदू ही हैं। ऐसी भी बातें कहते हैं वो कि जो भारत में रहता है सब हिंदू हैं। लेकिन जब चुनाव की बात आती है तो हिंदू नहीं, सब जात में तब्दील हो जाते हैं। और बड़ी दिलचस्प कहानी है कि अपने देश के जो बड़े नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो भी महाराष्ट्र में सॉरी telangana में जब घूम रहे हैं तो telangana के गांव-गांव में वो कह रहे हैं कि साहब अगर हमारी सरकार आ गई तो हम बी सी को बनाएंगे मुख्यमंत्री। बी सी का मतलब बैकवर्ड कम्युनिटी। अभी amit shah जी ने कहा है, और ये खबर हैदराबाद से है, एजेंसीज में है, सभी अखबारों में प्रमुखता से छपी है, कि भारतीय जनता पार्टी अगर telangana में जीतती है तो चीफ मिनिस्टर पिछड़े वर्ग का होगा। अब सवाल यह है कि जो पार्टी दावा करती है कि हिंदुत्व धर्म है और हिंदू जो है समाज है, आर एस एस यही कहता है, बी जे पी यही कहती है, तो ये चुनाव में पिछड़ी जाति कहां से आ गई?
जब आरक्षण की बात आती है तो पिछड़े वर्ग की निर्धारित जो सत्ताईस परसेंट सीटें सीटें हैं उनसे भी बहुत कम नौकरियां मिल रही हैं लोगों को। अभी आंकड़ा आया है राज्यसभा का, राज्यसभा में जॉन ब्रिटास ने, जो सी पी I am के मेंबर हैं पार्लियामेंट में, राज्यसभा में, उन्होंने एक सवाल पूछा था प्रधानमंत्री से, जो उस विभाग के प्रभारी भी हैं उस मंत्रालय के, और उसमें जो आंकड़े आए हैं वो हैरतअंगेज हैं और बताते हैं कि इस देश में एस सी, एस टी और ओ बी सी इन तीनों समुदायों को जिनको एफर्मेटिव एक्शन के तहत आरक्षण प्राप्त है, उनको आरक्षण की सीमा से बहुत कम रिप्रेजेंटेशन पिछले पाँच साल में मिला है। अब ये जो आंकड़ा है आ, आरक्षण का, एक तरफ ये असलियत है और दूसरी तरफ असलियत यह है कि चुनाव में कहा जा रहा है कि पिछड़ी जाति के लोगों को ही हम चीफ मिनिस्टर बनाएंगे। तो ये जो कथा है ये हमारी डेमोक्रेसी के कंटेंट पर एक रोशनी डालती है कि जब चुनाव आएगा तो कुछ कहा जाएगा, लेकिन जब इंप्लीमेंटेशन की बात आएगी तो कुछ और होगा। तो telangana में भारतीय जनता पार्टी की स्थिति यह है कि बगैर जाति का नाम लिए वहां पर हिंदू और हिंदुत्व और राम का और जय श्री राम से काम नहीं चल रहा है। ये हमारी आज दूसरी कथा थी। और तीसरी कथा दोस्तों आप सब जानते हैं, लेकिन उस पर जो कमेंट्स आ रहे हैं मीडिया में, खासकर सोशल मीडिया में, वो बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई तो बहुत विश्लेषणात्मक ढंग से आम लोग भी अपनी बात कह रहे हैं और वो पूरी विदेश नीति के बारे में अपनी उनकी अपनी समझ से उसको व्याख्यायित कर रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ जो यूनाइटेड नेशन में जनरल असेंबली जो है हमारी संयुक्त राष्ट्र महासभा, उसमें israel और hamas युद्ध को रोकने के लिए जो एक मानवीय युद्ध विराम, संघर्ष विराम का जो प्रस्ताव आया, उस प्रस्ताव में दोस्तों आप सब जानते हैं कि उसमें एक सौ बीस देश उस प्रस्ताव के पक्ष में थे और चौदह देश विपक्ष में थे। पैंतालीस देशों ने अब्सटेन किया, यानी मतदान में हिस्सा नहीं वो बने। संजोग कहें या दुर्योग कहें कि भारत अपना अपने मुल्क ने भी अब्सटेन किया। अब सरकार की तरफ से दलील दी जा रही है कि साहब ये चीज़ नहीं जोड़ी गई, वो चीज़ नहीं जोड़ी गई, लेकिन प्रस्ताव तो सिर्फ युद्ध विराम का था, क्योंकि ये चीज़ जोड़ी जाती, मान लीजिए आप किसी चीज़ को जोड़ना चाहते हैं तो दूसरी तरफ से ये भी चीज़ आ सकती थी कि भाई israel का जो हमलावर रवैया है, जो नृशंस जो हमला हो रहा है गजा के निर्दोष लोगों पर, आप हमास से लड़ने के बजाय निर्दोष लोगों से लड़ क्यों रहे हैं? उनका क्या कसूर है? ठीक है, हमास ने जो हमला किया इज़राइल के लोगों पर, पूरी दुनिया ने उसको रिजेक्ट किया, हम सब ने उसको खारिज किया और हमास के आतंकी या उग्रवादी तौर तरीकों की तीव्र निंदा की गई। लेकिन इसका क्या मतलब है कि हमास में हमास के नाम पर गजा में रहने वाले तमाम नागरिक, जिसमें बच्चे, बूढ़े, महिलाएं, सबको आप मिटा देंगे? पूरे गजा के नॉर्थ हिस्से को, उत्तरी गजा को आप मलबे में बदल देंगे? ये कैसे हो सकता है? और ये क्यों होना चाहिए और क्यों इसका विरोध नहीं होना चाहिए? तो असल डिबेट यही है कि क्यों अब्सटेन करना भारत के लिए श्रेयस्कर था? क्या क्या हमारी विदेश नीति की जो एक विरासत है, जो परंपरा है, आखिर उससे जो विच्छेद हुआ है, उससे जो हम हटे हैं, उसके पीछे क्या तर्क है? यहां सवाल इज़राइल और फिलिस्तीन का नहीं है, सवाल संघर्ष के रोके जाने का है, युद्ध के रोके जाने का है। क्योंकि युद्ध का मतलब मनुष्य विरोध, युद्ध का मतलब मानवता पर कलंक, हमला। हमले को रोकना प्राथमिक जिम्मेदारी होती है सबकी, और संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अगर इनिशिएटिव लिया था तो इसके साथ सुर में सुर मिलाना क्यों नहीं जरूरी था? यह सवाल सोशल मीडिया पर छाया हुआ है। मीडिया के मेनस्ट्रीम हिस्से में ये उतना नहीं है सवाल, अंग्रेजी के अखबारों में, कुछ एक अखबारों में ज़रूर इस पर आवाज़ें आई हैं, उठी हैं, सवाल आए हैं वेबसाइटों में भी, लेकिन सोशल मीडिया अटा पड़ा है कि ऐसा क्यों किया। अपने आसपास के जितने मुल्कों को आप ले लीजिए, और वे सभी लोग ऐसे नहीं है कि कोई अमेरिका विरोधी है या कोई फ्रांस विरोधी है या कोई अमुक देश का समर्थक है, बिल्कुल नहीं। सभी ईरान और जॉर्डन के समर्थक नहीं हैं और न कतर के समर्थक हैं, लेकिन आसपास के सभी मुल्कों ने, ज़्यादातर मुल्कों ने प्रस्ताव के पक्ष में मतदान किया है। लेकिन अपना देश जो इतना ताकतवर, इतना महत्वपूर्ण, हम महाशक्ति बनने की होड़ में हैं, दौड़ में हैं, लेकिन हमने अब्सटेन किया। तो युद्ध रोकने के प्रस्ताव पर अब्सटेंशन, इस पर सोशल मीडिया पर काफ़ी मुखर आवाज़ें उठ रही हैं। देखना है कि सरकार इस पर, नीति निर्धारक हमारे इसको कितना संजीदा ढंग से लेते हैं, क्या विचार करते हैं। तो दोस्तों, आज ये तीन खबरों के साथ NewsManthan से, से में बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।